Hello students, how are you? बच्चों, आज हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी रफ नोटबुक और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। बच्चों, आज हमारे पढ़ने का विषय निबंध है। निबंध मीन्स ऐसे। जैसा कि आपने पिछली कक्षाओं में बहुत से विषयों पर निबंध किए थे, वैसे ही हम इस कक्षा में भी तरह तरह की सैरों पर निबंध करेंगे। वैसे तो सैरें कई प्रकार की हैं, जैसे चांदनी रात की सैर, सायकाल की सैर, परंतु आज हम प्रातः काल की सैर पर चर्चा करेंगे। तो बच्चों, जिस प्रकार पिछली कक्षाओं में हम निबंध लिखने से पहले उसके मुख्यांश करते थे, वैसे ही अब भी हम मुख्यांश डिस्कस करेंगे। मुख्यांश means main points. Main points discuss करने से पहले बच्चों, यहाँ आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूंगी। यदि आप परीक्षा या कक्षा परीक्षा में मुख्यांश निबंध लिखने से पहले लिखते हो तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है। क्लियर बच्चों? तो बच्चों, अब हम पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है काव्यात्मक पंक्तियां। बच्चों, कोई भी निबंध शुरू करने से पहले सबसे ऊपर निबंध से कुछ कोटेशंस या काव्यात्मक पंक्तियां लिखते हैं। तो यहाँ इस पॉइंट में हम ये डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है भूमिका। कोई भी निबंध शुरू करने से पहले उसका परिचय दिया जाता है। जैसे सैरों के ऐसे में हम बताएंगे सैरें क्या होती हैं और कितने प्रकार की होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कब, कहां और किसके साथ। तो बच्चों, इसमें हमें बताना है कि हम सैर करने के लिए समय और स्थान कौन सा निश्चित करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट है रास्ते का दृश्य। इसमें हमें बताना है कि गंतव्य स्थान अथवा सैर वाले स्थान पर पहुंचने से पहले जिन रास्तों से गुजर कर जाते हैं वहां का दृश्य कैसा है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट है स्थान का वर्णन। बेटा, आपने इसमें सैर वाले स्थान की विस्तार पूर्वक चर्चा करनी है। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट है उपसंहार। तो बेटा, इसमें हम बताएंगे कि सैर करने से हमें क्या-क्या लाभ पहुंचते हैं। क्लियर? तो बच्चों, आपने क्या करना है, ये निबंध लिखने से पहले सबसे ऊपर हम नोटबुक के ऊपर क्या करेंगे, इन मुख्यांशों को यानी मेन पॉइंट्स को साफ-साफ लिख लेंगे। क्लियर? तो बेटा, आज हम प्रातःकाल की सैर यानी सुबह की सैर निबंध पर चर्चा करेंगे।
तो बेटा, आज का हमारा ऐसे प्रातः काल की सैर करने के लिए मैंने आपकी सुविधा के लिए कुछ कीवर्ड्स बनाए हैं। उनकी सहायता से मैं आपको ऐसे डेवलप करना सिखाऊँगी। क्लियर? तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं। देखो, जैसे मैंने साफ साफ पहले ऊपर निबंध का नेम, फिर कीवर्ड्स लिखा, इधर मैंने डेट डाली। क्लियर? तो आप भी इसी तरह से अपनी नोटबुक पर साफ साफ लिखेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है हमारा काव्यात्मक पंक्तियां और उसके कीवर्ड्स हैं स्वस्थ तन और मन, यानी स्वस्थ तन में ही स्वस्थ मन का निवास होता है। नेक्स्ट है उठ जाग मुसाफिर, यानी उठ जाग मुसाफिर भोर भई, अब रैन कहाँ जो सोवत है, जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है। क्लियर बच्चों? तो बेटा जिस प्रकार से मैंने आपको दो कोटेशंस करवाई, आप अन्य कोई और कोटेशन भी कर सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट है भूमिका और उसके कीवर्ड्स हैं सामाजिक कार्यों, स्वस्थ शरीर, व्यायाम, कसरत, सैरें, मनुष्य, विभिन्न और जैसे। तो मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और समाज में रहने के लिए उसे बहुत से सामाजिक कार्य करने पड़ते हैं। उन्हीं कार्यों को करने के लिए स्वस्थ शरीर की भी आवश्यकता होती है और स्वस्थ शरीर व्यायाम, कसरत और सैरें करने से होता है। और जो मनुष्य व्यायाम और कसरत नहीं कर सकता वह विभिन्न भिन्न तरह की सैरें कर सकता है, जैसे चांदनी रात की सैर, सायकाल की सैर और प्रातःकाल की सैर। नेक्स्ट पॉइंट है कब, कहां और किसके साथ, और उसके कीवर्ड्स हैं छुट्टी, दादाजी और रोज गार्डन। मैंने और मेरे दादाजी ने छुट्टी वाले दिन रोज गार्डन जाने का प्रोग्राम बनाया। नेक्स्ट पॉइंट है रास्ते का दृश्य और उसके कीवर्ड्स हैं पांच बजे, मौसम, इक्का दुक्का और चर्चा। मैं और मेरे दादाजी सुबह पांच बजे उठकर सैर करने के लिए निकल पड़े। बाहर का मौसम बहुत ही सुहावना था। रास्ते में कुछ इक्का दुक्का लोग ही सैर करने के लिए हमें दिखाई दिए। मैं और मेरे दादाजी सैरों के विषयों पर चर्चा करते हुए अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच गए। नेक्स्ट पॉइंट है स्थान का वर्णन। तो बच्चों, यहाँ आपको मैं यह बात बता दूं कि यह हमारे एसे का मेन पॉइंट है, यानी हमारे एसे का मेन केंद्र यही पार्ट है। क्लियर? तो इसके कीवर्ड्स हैं ठंडी, सुगंध, फव्वारे, हरी घास, yoga, laughing yoga, brisk walk, युवा, बैडमिंटन, बुज़ुर्ग, टहल, समाचार पत्र, चक्कर, मित्र, महत्व, जूस और वापिस। मैं और मेरे दादाजी जब सुबह रोज गार्डन पहुँचे तो चारों तरफ़ ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। फूलों की सुगंध से सारा बगीचा महक उठा था। एक तरफ़ फव्वारे चल रहे थे और दूसरी तरफ़ हरी घास पर ओस की बूंदें मानो ऐसे लग रही थी जैसे चारों तरफ़ मोती बिछे हों। एक तरफ़ कुछ लोग योगा कर रहे थे, कुछ लोग लाफिंग योगा कर रहे थे। लाफिंग योगा करने से फेफड़ों में शुद्ध हवा जाती है। एक तरफ़ मैंने देखा कि कुछ लोग ब्रिस्क वॉक कर रहे थे, यानी तेज तेज चल रहे थे। इससे शरीर की अतिरिक्त जो चर्बी है, वह कम होती है। कुछ युवा बैडमिंटन खेल रहे थे। बाग की पगडंडियों के साथ साथ कुछ बुज़ुर्ग टहल रहे थे और कुछ लोग थकने के बाद समाचार पत्र पढ़ रहे थे। मैंने भी गार्डन के कुछ चक्कर लगाए। दादाजी अपने मित्रों के साथ सैरों के महत्व पर चर्चा कर रहे थे और जहाँ आजकल युवा पीढ़ी सैर करने से गुरहेज करती है, वहाँ मुझे अपने दादाजी के साथ सैर करते देख उनको काफ़ी खुशी हुई। अंत में मैं और मेरे दादाजी सैर करने के बाद गार्डन से बाहर आ गए और हमने लौकी का जूस पिया और फिर हम घर में वापस आ गए। लास्ट पॉइंट है उपसंहार। तो इसके कीवर्ड्स हैं महत्व, समय, रुचि, अंग और प्रेरित। सैरों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है, परंतु हमें सैरें अपनी समय और रुचि को देखकर करनी चाहिए। सैर को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाना चाहिए और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करना चाहिए। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको प्रातःकाल की सैर निबंध समझ में आ गया होगा। बेटा, मैंने आपको इन कीवर्ड्स की सहायता से अपनी शब्दावली में ऐसे को डेवलप करना सिखाया है, लेकिन आपको अपनी शब्दावली में इन कीवर्ड्स की सहायता से ऐसे को डेवलप करना होगा। बच्चों, आप इन कीवर्ड्स के अलावा अन्य पुस्तकों से भी पॉइंट्स ले सकते हैं। आपने अन्य दो निबंध भी इसी प्रकार कीवर्ड्स की सहायता से करने हैं। क्लियर है? तो बच्चों, नेक्स्ट सेशन में हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।